दोस्तों अगर आप भी भारती टीम को विश्व की सर्वस रिष्ट टीम मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों भारती टीम श्रिलंका के खिलाफ टेस्सरीज खेल रही है जहां भारती टीम पिछले कई मुकाबलों में चाहें वंडे हो या फिर टीट बंटी या फिर टेस्ट लगातार बेहतरीन प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है और इस समय श्रिलंका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मुकाबले में भारती टीम पहले दू दिनों में श्रिलंका की टीम के ऊपर शिकन जाक कर शुकी है तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं भारत और श्रिलंका के बीच चल रहे दूसरे टेस्ट मुकाबले की हाईलाइट्स के बारे में लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारती टीम के लिए सबसे आकरामक टेस्ट प्लेयर कौन है अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताईए दोस्तों भारती टीम दूसरा टेस्ट मुकाबला बैंगलोरू के स्टेडियम में पिंक बॉल से दिन रात्री टेस्ट मुकाबला खेल रही है जिसमें भारती टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जित कर बल्ले बाजी करने का फैसला किया और पहली पारी में श्रया सेयर के बानबे रनों की पारी की बदोलत भारती टीम 252 रन बना पाई इसके बाद श्रिलंका की टीम बल्ले बाजी करने के लिए आई जिसने पहले दिन 86 रन पर ही 6 विकेट गिरा दिये थे और जब दूसरे दिन का खेल प्रारंब हुआ तो 6 ओवर के अंदर ही श्रिलंका की टीम आल आउट हो गई और भारती टीम की गेंदबाजी में भारती टीम की तरफ से जस्मृत बुम्रा ने पांच, मोहमद शमी और रवी चंद्राश्विन ने दो-दो विकेट और अक्षर पटेल ने एक विकेट हासिल किया और इसी के साथ भारती टीम के पास 143 रनों की लीड मौजूद थी जिसक ठाक शरुआत भारती टीम को दी और 42 रनों की साज़दारी करी जिसके बाद मयंक अगरवाल 22 रन बना कर एमूल देनिया के शिकार हो गए और बल्लेबाजी करने के लिए चेतेश्वर पुजारा की परफेक्ट रिप्लेस्मेंट साबित होते हुए दिखाई दे रहे हनुम विहारी आए और हनुमा विहारी ने रोहिट शर्मा के साथ मिलकर बहुत ही सूजबूज के साथ बल्लेबाजी करी और अर्दशत की साज़दारी के साथ 56 रनों की महत्वपूर्ण साज़दारी करके दिखा दी और रोहिट शर्मा के 46 रन की पारी के बाद रोहिट शर्मा और हनुमा विहारी की साज़ेदारी तूट गई और अब बल्लेबाजी करने के लिए विराट कोहली करेश पर आने के कुछ ही समय बाद हनुमा विहारी 35 रनों के नीजी स्कोर के साथ अपना विकेट दे बैठे और भारती टीम के 116 रन पर टीन विकेट गेर चुके थे और अब बल्ले बाजी करने के लिए भारती टीम के विस्फोटक विकेट कीपर बल्ले बाज रिशब पन्त बल्ले बाजी के लिए उत्रे। शिकार हो गये और इस मुका wrapped कोली ने भारती क्रिकेट प्रेमियों को निराश गया और उनसे बड़ी पारी की उम्मीद थी वो भी नहीं हो सकी इसके बाद बल्ले-बाजी के लिए उत्रे और श्रेय पंत ने 42-वे उबर में अपना अर्ध शतक पूरा गिया और ये अर्ध शतक किसी भी भारती बल्यवाज के द्वारा टेस्ट क्रिकेट में सबसे 30 अर्ध शतक लगाया गया है और ये 28 गेंदो में लगाया गया है और इससे पहले ये रिकॉर्ड कपिल देव के नाम था जिन् टीम की तरफ से पिछले मुकाबले के हीरो रहे रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी करने के लिए और दोनों ही बल्लेबाजों ने शांदार बल्लेबाजी का परिचर देते हुए एक शांदार अर्दशत की साज़ेदारी करी जिसे देखते हुए लगने लगा कि भारती टीम ठारा और श्रेय सयर 47 रन बना कर नाबाद हैं और भारती टीम इस मुकाबले को आराम से जीत सकती है तो दोस्तों सेकेंड इनिंग्स में भारती टीम श्रेलंका की टीम को कितने रनों का लक्ष देगी अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईए और ऐसे ही शांदार खबरों के लिए सबस्क्राइब कर लिए हमारे योटुब चैनल को